सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोडे स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success में। तो आप में से बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझे कमेंट करके पूछा है कि सर एनसीसी की भर्ती कब शुरू होगी। तो एनसीसी की जो भर्ती है वो शुरू हो चुकी है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको 12 जगह की एनसीसी के भर्ती के बारे में बताने वाला हूं कि वो भर्ती कहां पर होगी, उसकी वैकेंसी कितनी है और कि कौन सी भर्ती कौन से तारीख को होगी, ये भी मैं आप सभी को बताने वाला हूं। तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो 12 यूपी बटालियन एनसीसी फतेहगढ़ की ये बात है, ठीक है। तो इसमें आप सभी यहां पर पढ़ सकते हो कि सीनियर डिवीजन के लिए एनसीसी कैडेटों का नामांकन निम्नलिखित दिनांक पर किया जाएगा। तो इसमें अगर हम बात करेंगे तो सबसे पहला है क्रिश्चियन इंटर कॉलेज फर्रुखाबाद। तो इसमें जो है वो टोटल वैकेंसी 25 वैकेंसी है, जो कि इसकी ये जो भर्ती का वेन्यू है वो फर्रुखाबाद है और ये जो भर्ती है वो 23 अगस्त 2022 से भर्ती शुरू होगी, इस बात को याद रखें। उसी के साथ साथ दूसरी भर्ती की बात करेंगे तो श्री पुरुषोत्तम सिंह इंटर कॉलेज राजेंद्र नगर की बात है। इसमें टोटल वैकेंसी 30 है, उसमें से 21 बॉयज के लिए और 9 गर्ल्स के लिए वैकेंसी होगी। और ये जो भर्ती का वेन्यू होगा ये राजेंद्र नगर में है, जो कि 24 अगस्त 2022 को ये भर्ती होगी। उसी के साथ साथ आर्मी पब्लिक स्कूल फतेहगढ़, इस कॉलेज की जो एनसी की भर्ती है इसमें टोटल जो है वो 24 वैकेंसी है और ये भर्ती फतेहगढ़ में होगी। और इसमें जो है वो ये भर्ती जो है वो 25 अगस्त 2022 को ये भर्ती होने वाली है। उसी के साथ अगर हम बात करते हैं राजकीय इंटर कॉलेज फतेहगढ़, तो इसमें भी टोटल 25 वैकेंसी है और ये भर्ती जो है वो फतेहगढ़ में होने वाली है और इसका जो डेट है, तारीख है, ठीक है, तो इसकी तारीख 26 अगस्त 2022 के दिन जो है वो ये भर्ती होगी, याद रखें इस कॉलेज की। उसी के साथ साथ Hiralal V N inter college Chhibramau, तो इसमें टोटल 45 वैकेंसी है जो कि 30 बॉयज के लिए होगी और 15 गर्ल्स के लिए होगी। और ये जो भर्ती का प्लेस है वो छिबरामऊ है और इसकी जो तारीख है वो 27 अगस्त 2022 को जो है वो Hiralal V N inter college Chhibramau की भर्ती होगी, इस बात को याद रखें। उसी के साथ साथ अगर हम बात करेंगे दूसरे कॉलेजेस के बारे में, जैसे कि जगदीश्वर दयाल जनता इंटर कॉलेज छिबरामऊ, तो इस कॉलेज की टोटल वैकेंसी है 26 और उसमें से 18 बॉयज के लिए और 8 गर्ल्स के लिए। और ये जो भर्ती का वेन्यू है वो छिबरामऊ है और इसकी जो भर्ती की तारीख है वो 27 अगस्त 2022 है, याद रखें। उसी के साथ साथ राजपूत पथरिया इंटर कॉलेज कमालगंज, तो इसमें भी वैकेंसी है 25 और इसमें से 17 बॉयज के लिए और 8 गर्ल्स के लिए। और ये जो है वो कमालगंज में भर्ती होने वाली है और इसकी जो तारीख है वो 29 अगस्त 2022। अब बात करते हैं कि राजपूत पथरिया डिग्री कॉलेज कमालगंज, तो इसमें टोटल 30 वैकेंसी है, इसमें से 21 वैकेंसी बॉयज के लिए, 9 वैकेंसी गर्ल्स के लिए।
ओके, और ये जो है वो फर्स्ट ईयर के लिए और थर्ड ईयर के लिए भी जो है वो इसमें 31 वैकेंसी है, जिसमें 21 बॉयज के लिए होंगी और 10 जो है वो गर्ल्स के लिए होगी। और ये कमालगंज में भर्ती होने वाली है और इसकी तारीख जो है वो twenty nine, 29 अगस्त 2022 है, याद रखेंगे। उसके बाद बात करेंगे कि म्युनिसिपल इंटर कॉलेज फतेहगढ़, इसमें टोटल 22 वैकेंसीज है और ये जो भर्ती होगी वो फतेहगढ़ में होगी और इसकी जो तारीख होगी वो 30 अगस्त 2022 के दिन ये म्युनिसिपल इंटर कॉलेज की भर्ती होगी, याद रखें। उसी के साथ साथ, अ, सीपीवीएन इंटर कॉलेज कायमगंज, अ, इस क-, कॉलेज की जो भर्ती है वो, अ, इसमें टोटल वैकेंसी होगी, अ, 27, तो इसमें से 18 बॉयज के लिए और 9 गर्ल्स के लिए। और ये जो भर्ती होगी ये कायमगंज में होगी और इसकी तारीख जो है वो 31 अगस्त 2022 होगी, ये भी याद रखें। उसी के साथ साथ, अ, जो, अ, हमारा नेक्स्ट कॉलेज होगा जो D, अ, D N degree college Fatehgarh, तो इस कॉलेज में टोटल 30 वैकेंसी होगी, जिसमें से 21 बॉयज के लिए और 9 जो है वो गर्ल्स के लिए। और जो, अ, थर्ड ईयर के जो कैडेट्स होंगे उसके लिए 33 वैकेंसी है, जिसमें से 22 बॉयज के लिए और 11 जो है वो गर्ल्स के लिए होगी। और ये जो भर्ती है फतेहगढ़ में होगी और इसकी जो तारीख होगी 1 सितंबर 2022। तो I hope कि आप सभी जितने भी नए स्टूडेंट हैं जो एनसीसी में भर्ती होना चाहते हो तो ये बात जरूर याद रखिए, अगर आप इनमें से किसी भी कॉलेज के स्टूडेंट हो तो आप जल्द से जल्द एनसीसी के लिए अप्लाई करो। इस दिन आपके एनसीसी की भर्ती होगी। यहाँ पर मैंने सारे ता-, तारीख बता दी है, यहाँ पर मैंने प्लेस बता दिया कि आपका भर्ती कहाँ पर होने वाली है, और यहाँ पर मैंने साथ में वैकेंसी भी बता दी है और साथ में मैंने यहाँ पर जो है वो आप सभी को कौन से कॉलेज की भर्ती कब होगी ये भी बता दिया। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर कोई भी आपका इस भर्ती के रिलेटेड डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, मैं आप सभी को रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। तो अगर आप एनसीसी के एंट्रेंस टेस्ट के बारे में पढ़ना चाहते हो, एनसीसी में आपको पता है कि पहले फिजिकल टेस्ट होता है, उसके बाद में आपका रिटन एग्जाम होता है, फिर इंटरव्यू होता है। तो रि-, रिटन एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो मैंने ना एक MISSION NCC का एप्लीकेशन आपके लिए बनाया है जो कि गूगल प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगा। तो आप सभी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिए और अपनी पढ़ाई शुरू कर दीजिए। तो गूगल प्ले स्टोर पे आपको सर्च करना है MISSION NCC, वहां से एप्लीकेशन इंस्टॉल करके अपनी पढ़ाई शुरू कर दीजिए। I hope कि आपको वीडियो में बताई गई सारी जानकारी अच्छे से समझ में आई होगी। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे पूछ सकते हो। तो बिल्कुल मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा अलविदा। आपका कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। मिलता हूं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।